Hello friends, welcome back to my YouTube channel. Friends, आज फिर से एक नए इंटरेस्टेड टॉपिक पे बात करने वाले हैं जो ड्राइंग से रिलेटेड है, ठीक है। इस चैनल पे engineer S K zero point one पे जितने भी सब्जेक्ट वाइज जो क्लियर कराए जा रहे हैं, आप लोग ध्यान से सारी वीडियो को देखिएगा। इंटरव्यू में भी ये क्वेश्चन सब कुछ आ जाते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। और यदि आप लोग एक्सपीरियंस और फ्रेशर दोनों कैंडिडेट इसको देख सकते हैं और नॉन टेक्निकल भी, क्योंकि ड्राइंग के बिना आप इंडस्ट्री में टिक ही नहीं पाओगे, ठीक है। तो ड्राइंग जो candidate V M C, C N C, H M C में अपना कैरियर बनाना चाहते हैं, प्रोग्रामिंग में, ऑपरेटिंग में जितने भी हैं, ठीक है, उनके लिए तो हंड्रेड वन हंड्रेड वन परसेंट ये मस्ट है जानना है सब कुछ, ठीक है। और जो कैंडिडेट अगर ऑपरेटिंग बस करना चाहते हैं तो उनके लिए भी ये बहुत ही ज़्यादा मैंडेटरी है, क्योंकि जहाँ पे वो वर्क करेंगे वहाँ पे भी ये ड्राइंग दी जाती है, ठीक है। तो अलग-अलग ड्राइंग होती हैं, वो इंडस्ट्री पे डिपेंड करता है कि वहाँ पे क्या प्रोडक्ट बनता है, ठीक है। तो अभी तक मैं इस चैनल पे कई टाइप के जो है वीडियो अपलोड कर चुका हूँ, जैसे CNC प्रोग्रामिंग से रिलेटेड काफ़ी वीडियो अपलोड हो गई हैं, ड्राइंग से रिलेटेड भी वीडियो अपलोड हो चुकी हैं, टूल से भी, इंजन से भी, ठीक है। तो यहाँ पे हेलीकॉप्टर से इंजन सारा कुछ मैं जो है दे रहा हूँ, ठीक है, लगातार दे रहा हूँ वीडियो को। इसलिए आप लोग की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आप लोग चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में बेल आइकन घंटी को ओपन कर लीजिएगा। और आज का जो टॉपिक है बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड है, आप लोग बगल में, आप लोग सामने देख रहे होंगे कि कितना लग तो रहा है, बहुत टफ है ये, ठीक है, लेकिन ऐसा कुछ है नहीं, क्योंकि प्रैक्टिस सबसे ज़रूरी चीज़ होती है, ठीक है। तो थोड़ा सा देखिएगा, ये थोड़ा सा समझा देते हैं हम, ठीक है। आगे आप लोग वीडियो को स्किप करके और अपने माइंड को फ्रेश करके इसको थोड़ा सा जो है, जो कैंडिडेट प्रोग्रामिंग अगर जानते हैं तो वो कैंडिडेट प्रोग्रामिंग करके मुझे व्हाट्सएप पे व्हाट्सएप कीजिएगा, ठीक है, ग्रुप में भेज दीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, ठीक है। और जो कैंडिडेट नहीं जानते हैं वो सारी वीडियो को एक एक करके देखेंगे प्रोग्रामिंग की, तो डेफिनेटली ये चीज़ बना लेंगे, ठीक है, पॉसिबल है, ठीक है। तो यहाँ से थोड़ा सा मैं समझा देता हूँ आप लोगों को, ठीक है। ड्राइंग जानना बहुत ही ज़रूरी है, ठीक है। देख लीजिए, सबसे पहले इसके लेंथ के बारे में आप लोग देखिए, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स, वीडियो ज़्यादा लंबी तो नहीं करेंगे हम, ठीक है। चलिए, इसका डायमीटर देखिएगा, डायमीटर इसका थर्टी फाइव है टोटल डायमीटर, टोटल डायमीटर थर्टी फाइव है। इसकी लेंथ, ठीक है, इसकी लेंथ पता कैसे चलेगी? इसकी लेंथ पता इस तब चलेगी जब आप लोग यहाँ से लेकर और यहाँ तक सब कुछ आप लोग ऐड करेंगे तो टोटल लेंथ पता चलेगी, ठीक है, टोटल लेंथ पता चलेगी, ठीक है, टोटल लेंथ पता चलेगी। उसके बाद यहाँ पे जो स्टार्टिंग पॉइंट क्या है देखिएगा, स्टार्टिंग पॉइंट यहाँ पे जो दिया गया है, ठीक है, स्टार्टिंग पॉइंट यहाँ पे देखिए स्टार्टिंग पॉइंट है फ्रेंड्स, ठीक है, यहाँ पे देखिएगा स्टार्टिंग पॉइंट है और जीरो जीरो पे टूल को लाके खड़ा किया। उसके बाद जीरो से लेकर फिर zero nine point nine point four one का जो है एक सर्कल बनाया जो, और रेडियस यहाँ पे जो दिया गया है फ्रेंड्स, थोड़ा सा मैं दिखा दूँ, यहाँ पे जो रेडियस दिया गया है वो रेडियस है फाइव पॉइंट फोर सेवन का, फाइव पॉइंट फोर सेवन का रेडियस यहाँ पे दिया गया है, ठीक है। और जीरो जीरो से स्टार्ट करके जाएगा कहाँ पे डायमीटर नाइन पॉइंट फोर वन पे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पहुँचेगा टूल, यहाँ पहुँचने के बाद फिर यहाँ पहुँचेगा। यहाँ पे फ्रेंड्स जो डायमीटर बन रहा है वो बन रहा है, ये फ्रेंड्स एंटी क्लॉकवाइज था और ये भी एंटी क्लॉकवाइज है, ठीक है। जी जीरो टू और जी जीरो थ्री आप लोगों को मैंने पहले ही बता दिया हूँ, कोड में वो सब चीज़ें हैं प्रोग्रामिंग में, ठीक है। तो यहाँ का जो डायमीटर बन रहा है इकतीस पॉइंट जीरो फाइव बन रहा है और यहाँ पे जो रेडियस लग रही है वो नाइन पॉइंट फाइव का लग रहा है, ठीक है, नाइन पॉइंट फाइव का लग रहा है। और यहाँ का जो डायमीटर जो टूल खड़ा था फ्रेंड्स वो जीरो पॉइंट जीरो इतने डायमीटर पे खड़ा था फ्रेंड्स, ठीक है। और उसके बाद यहाँ का जो डायमीटर है आप लोगों को देख ही रहे होंगे। फिर यहाँ की जो रेडियस, टोटल रेडियस यहाँ तक है फ्रेंड्स, वो रेडियस है फोर्टी फोर पॉइंट फोर की, ठीक है, फोर्टी फोर पॉइंट फोर की है, ठीक है। फिर जहाँ पे ये चीज़ें ख़त्म हो रही हैं, जहाँ पे ये चीज़ें ख़त्म हो रही हैं वहाँ ही से एक का रेडियस लगा है, ठीक है, एक का रेडियस लगा है, डायमीटर दो में बढ़ बढ़ोतरी हुई है। यहाँ का जो है बाईस दशमलव जीरो वन का जो डायमीटर है, फिर उसके बाद एक, एक रेडियस जहाँ पे बढ़ा तो वहाँ पे डायमीटर दो इंक्रीज होगा, चौबीस हो गया, ठीक है। उसके बाद दो का रेडियस है तो वहाँ पे चौबीस था तो चौबीस, पच्चीस, छब्बीस जैसे भी है आप लोग ऐड कर लीजिएगा सब कुछ, ठीक है। यहाँ पे कुछ करना नहीं है, बस रेडियस के अनुसार डायमीटर को इंक्रीज करते हुए आगे बढ़ना है। और यहाँ पे इसकी जो लेंथ है कितना कितना बढ़ रहा है वो सारा कुछ दिया गया है। उसके बाद यहाँ पे रेडियस चौंतीस का दिया है, चौंतीस दशमलव वन का दिया गया है। और यहाँ पे आके जो है ये सारा चीज़ बहुत ही टफ नहीं है, ठीक है। आप लोग सिर्फ डायमीटर के अनुसार, रेडियस के अनुसार, आप लोग रेडियस एक का है तो डायमीटर दो रहेगा, रेडियस दो का है तो डायमीटर चार रहेगा। बस इसी तरह से बढ़ाते हुए आप लोग आगे बढ़ जाइए, कोई दिक्कत आने वाली बात नहीं। अगर कोई दिक्कत आ रही है तो कमेंट कीजिएगा, ठीक है। उसके बाद जहाँ पे ये रेडियस समाप्त हो रही है वहाँ का डायमीटर कितना है फ्रेंड्स, एक मिनट, यहाँ का डायमीटर जो बन रहा है वहाँ का डायमीटर बन रहा है तो यहाँ का डायमीटर उन्नीस बन रहा है फ्रेंड्स, ठीक है, उन्नीस बन रहा है, यहाँ पे दिया गया उन्नीस। और फिर जहाँ से स्टार्टिंग पॉइंट है इसका, स्टार्टिंग पॉइंट वहाँ तेईस है, ठीक है, तेईस से तेईस से रेडियस बन दो का लग रहा है और आगे बढ़ रहा है, तो उन्नीस चार तेईस, यानी उन्नीस के डायमीटर से स्टार्ट करके तेईस तक पहुंचना है तो दो का रेडियस लगेगा, जाहिर सी बात है चार इंक्रीज हुआ। फिर उसके बाद यहाँ पे जो रेडियस लगा है वो रेडियस लगा है कितने का, वो रेडियस लगा है सिक्स सिक्स का, ठीक है, वो रेडियस कितने का लगा है, सिक्स का रेडियस लगा है, ठीक है, सिक्स का रेडियस लगा है, सिक्स का रेडियस लगा है। डायमीटर कितना पहुंचा, डायमीटर एट्टी पहुंचा, सॉरी फ्रेंड्स थर्टी वन पहुंच गया, ठीक है। इसी तरह से जैसे रेडियस बढ़ रहा है ना, जितना रेडियस बढ़ेगा, जितना रेडियस रहेगा, लेंथ सिर्फ उतना ही बढ़ेगी, ठीक है, उससे ज़्यादा नहीं बढ़ सकती। अगर उससे ज़्यादा बढ़ रही है तो वो आउटर आउटर रेडियस हो जाएगा, ठीक है, आउट सेंटर आउट रेडियस हो जाएगा। सेंटर आउट रेडियस के बारे में जो है वो प्रोग्रामिंग में आप लोगों को मिल जाएगा, ठीक है। तो चलिए फिर मिलते हैं।